चलिए स्टूडेंट, आज का टॉपिक है मानव आँख। मनुष्य में आँख का कार्य क्या होता है, उसकी आंतरिक संरचना के बारे में आज हम लोग को पढ़ना है। ये है मनुष्य आँख की आंतरिक संरचना। तो यदि वीडियो पर बने हुए हैं तो धैर्य रखें। मैं आज आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीक़ों से बताने वाला हूँ कि आँख का जो ये लेंस होता है या फिर आँख जो होते हैं उनका कार्य क्या है, इसके हर एक अंग के बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से आग्रह करता हूं कि यदि जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले अगले वीडियो आपको आसानी से मिल सके। आँख हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है। हम अपने चारों ओर की दुनिया को आँखों की सहायता से ही देख सकते हैं। आँख प्रकाशग्राही अंग होते हैं, इन्हें दृश्य ज्ञानेंद्रियाँ भी कहते हैं। तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो मनुष्य का जो आँख होता है यह एक महत्वपूर्ण अंग होता है जो दुनिया को चारों तरह देखा जा सकता है इसके सहायता से। और आँख जो होता है वो प्रकाशग्राही अंग होता है, क्योंकि ये प्रकाश को ग्रहण भी करता है और अपने अंदर समाहित कर लेता है और उसको उल्टा फोकस दिखा करके प्रतिबिंब बना करके सीधा दिखाने का कार्य करता है। तो इस तरह से ये ज्ञानेंद्रियाँ भी हैं, ज्ञान का एक मार्गदर्शक भी है, यह ज्ञान दिखाता है। तो इस तरह से इसको हम ज्ञानेंद्रियाँ भी कहते हैं। तो इस दृश्य को हम ज्ञानेंद्रियाँ भी कहते हैं। मानव में एक जोड़ी आँख पाए जाते हैं। मानव आँख की कार्य प्रणाली एक अत्याधुनिक ऑटोफॉक्स कैमरे की तरह होती है। आँख लगभग 2.3 सेमी व्यास का एक गोलाकार अंग है, जिसका आंतरिक भाग निम्न है। तो मानव में दो जोड़ी आँख पाया जाता है, एक यहाँ पाया जाता है, एक यहाँ पाया जाता है। तो एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक जोड़ी हो गया। तो यदि थोड़ा सा इसके कार्य के बारे में अगर चर्चा किया जाए तो यह एक ऑटोफैक्स कैमरे की तरह, जैसे आधुनिक में जो ऑटोफैक्स कैमरे हैं जैसे रख दिया जाता है आगे और उसके सामने खड़ा हो जाया जाता है, तो कुछ सेकंडों के लिए वो हमारा फ़ोटो क्या करता है कि खींच देता है, कुछ सेकंडों में हमारा फ़ोटो खींच जाता है। इसी तरह से ये जो है ऑटोफैक्स कैमरे की तरह, आधुनिक ऑटोफैक्स कैमरे की तरह जो है कार्य करता है।
तो आँख जो होता है ये लगभग जो है यहाँ से लेकर के और यहाँ तक की अगर माप देखा जाए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की माप यदि देखा जाए तो ये होगा दो दशमलव तीन सेमी व्यास का होता है, तीन सेमी व्यास का होता है। और यह एक गोलाकार भाग होता है, गोलाकार भाग होता है। इसको देखा जाए तो अंदर की तरफ से पूरा ये जो है गोलाकार, एक गोलाकार अंग होता है। तो ये एक गोलाकार अंग है, गोलाकार अंग है। और इसके आंतरिक बारे, इसका आंतरिक अगर भाग का चर्चा किया जाए तो इसकी संरचनाएं कुछ इस प्रकार से होती हैं, कुछ इस तरह से इसकी आंतरिक संरचना होती है। अगर अंदर से देखा जाए तो इस तरह की संरचनाएं पाई जाती हैं। तो इसके बारे में आज हम लोग को बहुत अच्छे तरीके से ही स्टडी करना है। तो चलिए आज हम लोग स्टडी इसको बहुत ही अच्छे तरीके से करते हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, घबराइएगा नहीं। तो आंतरिक भाग में जो है हम लोगों को पढ़ना है, पहला है श्वेत पटल, इसको इंग्लिश में कहते हैं स्क्लेरा। आँख के चारों ओर एक श्वेत सुरक्षा कवच बना होता है जो अपारदर्शक होता है। इसमें रुधिर केशिकाओं का अभाव होता है। यह भ्रूण के मध्य जनन स्तर से बनता है। तो यहाँ पे आपको पहला भाग दिखाई दे रहा है श्वेत पटल। श्वेत पटल आंखों के चारों तरफ, श्वेत पटल इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि ये श्वेत अर्थात ये सफेद होता है, ये चारों तरफ, आंखों के चारों तरफ पाया जाता है। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये, ये चारों तरफ ये भाग पाया जाता है। तो यह एक कवच का कार्य करता है। ये अपारदर्शक होता है, इसके आर पार दिखाई नहीं देता है। इसमें रुधिर केशिकाओं का अभाव होता है, इसलिए ये इसको निर्जीव सेल्स भी कह सकते हैं हम लोग, क्योंकि इसमें रुधिर वाहिकाएं नहीं पाई जाती हैं, वेंस नहीं पाई जाती हैं, इसमें रुधिर नहीं पाई जाती हैं। अगर देखा जाए तो इसका निर्माण जो है, जो भ्रूण का जो मध्य जनन स्तर होता है, अर्थात जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे भ्रूण पल रहा है, ये गर्भाशय में भ्रूण पल रहा है, ये यदि गर्भाशय में भ्रूण पल रहा है तो इसके अंदर तीन लेयर होते हैं, इसके अंदर तीन लेयर होते हैं। पहला बाहरी होता है एक्टोडर्म, एक्टोडर्म। दूसरा होता है, ये हो गया एक्टोडर्म और ये हो गया मीजोडर्म, मीजोडर्म। और तीसरा हो गया एंडोडर्म, एंडोडर्म। और ये बीच में जो है भ्रूण है, ये बीच में भ्रूण है। तो आप देख रहे हैं कि इसके चारों तरफ लेयर पाया जा रहा है, तीन ठो लेयर पाया जा रहा है। एक्टोडर्म जो सबसे बाहर होता है, भ्रूण का जो दूसरा भाग होता है मेसोडर्म जिसको मध्य कहते हैं, मध्य स्तर कहते हैं, और तीसरा अंदर का भाग होता है एंडोडर्म। तो आँख का जो श्वेत जो पटल होता है जो चारों तरफ से पाया जाता है, ये जो श्वेत पटल जो होता है जो चारों तरफ से पाया जाता है, ये मध्य जनन स्तर से बना होता है, अर्थात इससे बना होता है, मीजोडर्म से बना होता है। मीजोडर्म से इसका निर्माण भ्रूण में ही हो जाता है। तो आँख का जो जो बाहरी जो श्वेत जो पटल है जो चारों तरफ से घेरे रखता है, ये भ्रूण के जो बीच वाला जो स्तर होता है जिसको मध्य स्तर, मध्य जनन स्तर कहते हैं, मेसोडर्म कहते हैं, उसी से इसका निर्माण हो जाता है। तो भ्रूण में जब भ्रूण पलता है ये बच्चा, उसी में ही उसका निर्माण हो जाता है। तो अगर इसके कार्य के बारे में अगर चर्चा किया जाए तो श्वेत पटल का कार्य जो है होता है, ये चारों तरफ से सुरक्षा कवच का कार्य करता है। यह पारदर्शक होता है, इससे प्रकाश अंदर की तरफ नहीं जा पाता है, इसमें रुधिर वाहिनियाँ नहीं पाई जाती हैं, इसलिए ये निर्जीव सेल्स भी इसको कह सकते हैं। और ये जो है किससे बना होता है, तो जनन के जो मध्य जनन स्तर होता है उसी से इसका निर्माण हो जाता है। आँख के आंतरिक भाग में जो दूसरा जो अंग होता है वो होता है कार्निया, इसको इंग्लिश में भी कार्निया कहते हैं। आँख के सामने श्वेत यानी कि सफेद पटल के मध्य यानी कि बीच में थोड़ा उभरा हुआ भाग पारदर्शक होता है। प्रकाश की किरणें इसी भाग से अपरिवर्तित होकर आँख में प्रवेश करती हैं। यहाँ पे देखिए ये कार्निया है, ये आँख के सामने पाई जाती है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको आँख के जो है लेंस के सामने दिखाई दे रही है यहाँ पे। और ये सफ़ेद पटल होता है एक प्रकार का, ये थोड़ा सा मध्य में होता है, मध्य में ही होता है और उभरा हुआ भाग होता है यानी कि फूला हुआ भाग होता है। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इसके अपेक्षा ये फूला हुआ भाग है, तो इस तरह से ये उभरा हुआ भाग होता है, लेकिन ये पारदर्शक भाग होता है, इसके आर पार देखा जा सकता है। ये जिससे बना होता है इसके आर पार देखा जा सकता है। और ये प्रकाश की किरणें इसी, इसी में आती हैं और अपरिवर्तित होकर आंख में प्रवेश कर जाती है। अपरिवर्तित का मतलब बिना परिवर्तित हुए, बिना बदले, जिस तरह से प्रकाश होता है, जिस कलर में होता है उसी कलर में अंदर की तरफ ये पर, प्रवेश कर जाती है। क्यों प्रवेश करती हैं? क्योंकि ये पारदर्शक होता है, इसलिए यहाँ पे ये प्रवेश कर जाती हैं इस तरह से।
तीसरा भाग होता है परितारिका, आयरिस। यह कार्निया के पीछे एक अपारदर्शी मांसपेशीय रेशों की संरचना है, जिसके बीच में छिद्र होता है। इसका रंग अधिकांशतः काला होता है। इसके मध्य भाग को पुतली कहते हैं। तो यहाँ पे आप दे, आप लोग देख पा रहे हैं कि ये जो परितारिका है, आयरिस है, देखिए यहाँ ये आयरिस पाया जा रहा है, ये कार्निया के पीछे पाया जा रहा है। और यह जो जो परितारिका होता है, यह एक अपारदर्शी मांसपेशी यानी कि ऐसा मांसपेशी से बना होता है कि जिससे आर पार नहीं देखा जा सकता है। तो ये अपारदर्शी मांसपेशियों की रेशों से बनी होती है, यानी कि जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर ऐसे ऐसे जो भाग होता है उसी से रेशों से बना होता है, जिसके बीच में एक छिद्र होता है, इसके बीच में एक छिद्र होता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इसके बीच में छिद्र होता है। इसका अधिकांश इसका अधिकांश रंग अगर देखा जाए तो ये काला होता है। इसके मध्य भाग को हम पुतली कहते हैं। देखिए ये मध्य भाग है, इस मध्य भाग को हम क्या कहते हैं तो पुतली कहते हैं। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से ये आप जो परितारिका जो होता है ये मांसपेशियों का अपारदर्शी का संरचना होता है, ये रेशों से बना होता है और ये काला रंग का होता है, जिसके मध्य में पुतली उपस्थित होता है। इसके मध्य में यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये पुतली इसको बोलते हैं। हम लोग पुतली यदि बोलते हैं तो परितारिका के बीच वाले भाग को ही पुतली बोलते हैं, जो लेंस के ठीक सामने वाली भाग होती है। तो चलिए थोड़ा पुतली के बारे में चर्चा कर लिया जाए। ये जो पुतली होता है ये आँख का एक विशेष अंग होता है। मैं इसको थोड़ा सा इसको पढ़ा जाए। पुतली इसको इंग्लिश में कहते हैं पपील। परितारिका के बीच वाले छिद्र को पुतली कहते हैं। इसको पहले भी चर्चा कर लिया गया है कि जो परितारिका के जो बीच वाला भाग होता है उसको पुतली कहते हैं। मैं एक बार और दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ये परितारिका है और परितारिका के बीच वाले भाग को हम पुतली कह रहे हैं। यहाँ पे देखिए देख पा रहे हैं आप लोग, इसको पुतली कहते हैं। परितारिका की मांसपेशियों के संकोचन यानी कि सिकुड़ने और फैलने को कहते हैं संकोचन। वह विस्तार विस्तारण से आवश्यकता अनुसार पुतली का आकार छोटा या बड़ा होता रहता है। तीव्र प्रकाश में इसका आकार छोटा हो जाता है तथा कम प्रकाश में इसका आकार बढ़ जाता है। यही कारण है कि जब हम तीव्र प्रकाश में मंद प्रकाश, तीव्र प्रकाश से मंद प्रकाश में जाते हैं तो कुछ समय तक आँख ठीक प्रकार से नहीं देख पाता है। थोड़ी देर में पुतली का आकार बढ़ जाता है और हमें स्पष्ट दिखाई देने लगता है। तो इस पुतली के बारे में हम लोग स्टडी कर रहे हैं। चलिए देखते हैं। जो परितारिका होता है ये तो मांसपेशियों से बना होता है और इसकी मांसपेशी ऐसी होती हैं जो प्रकाश जैसे ही आता है इसकी मांसपेशियां छोटी हो जाती हैं और प्रकाश कम पड़ता है तो इसकी मांसपेशियां थोड़ा फैल जाती हैं। तो इस तरह से जो पुतली होता है ये परितारिका पर निर्भर करता है। जैसे ही प्रकाश पड़ता है वैसे ही परितारिका की पेशियां छोटी हो जाती हैं तो पुतली का आकार भी छोटा हो जाता है। और यदि पुतली का आकार छोटा हो जाता है तो अगर प्रकाश से अगर हम कम प्रकाश में जाते हैं तो हमारी आँख की जो रोशनी है वो बहुत कम दिख पाती है, यानी कि हम कोई किसी वस्तु को हम स्पष्ट नहीं देख पाते हैं। और जैसे ही धीरे धीरे कम प्रकाश की तरफ हम बढ़ते हैं तो हमारे पुतली का आकार जो है बड़ा होने लगता है। क्यों? क्योंकि परितारिका जो है फैलने लगता है, इसकी मांसपेशियां फैलने लगती हैं और पुतली का आकार बढ़, बढ़ने लगता है, जिससे वस्तु को हम आसानी से ठीक प्रकार से देख पाते हैं। पांचवा भाग होता है आंख लेंस अर्थात लेंस, आइज लेंस। परितारिका के पीछे एक उत्तल लेंस होता है जो एक रेशेदार जलीवत पदार्थ का बना होता है। तो यहाँ पर जलीवत का मतलब चिपचिपा जानेंगे, चिपचिपा पदार्थ का बना होता है। यह लेंस प्रकाश की किरणों को रेटिना पर अभिसारित यानी कि फैलाता है, अभिसारित करता है और वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। लेंस क्रिस्टलिन नामक प्रोटीन का बना होता है। लेंस आयु बढ़ने के साथ साथ यह कम लचीला तथा चपटा हो जाता है। बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान देने के पहले कि जो लेंस होता है क्रिस्टलिन नामक प्रोटीन से बना होता है। लेंस प्रोटीन का होता है जिसका नाम होता है क्रिस्टलिन। इस अब थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि लेंस आयु बढ़ने के साथ साथ यानी कि उम्र बढ़ने के साथ साथ यह कम लचीला तथा चपटा हो जाता है, जिसके कारण मनुष्य को उम्र बढ़ने के साथ साथ आँख का भी प्रभाव पड़ने लगता है, यानी कि कम दिखने लगता है। कारण यही है कि जो क्रिस्टलिन नामक प्रोटीन का जो बना लेंस होता है वो आयु बढ़ने के साथ साथ यह कम लचीला तथा चपटा हो जाता है, जिससे बुढ़ापे की तरफ जैसे हम लोग बढ़ते हैं तो आंख जो है स्पष्ट रूप से कार्य नहीं करती हैं। तो आंख का जो पांचवा भाग होता है वो होता है लेंस। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको लेंस, ये लेंस है।
ये लेंस परितारिका, यानी कि यहाँ पर देखिए परितारिका के पीछे पाया जाता है और यह उत्तल होता है, जो एक रेशेदार जलयुक्त पदार्थ से बना होता है। जलयुक्त का मतलब चिपचिपा होता है और रेशे जैसा जो संरचना से बनाया गया है, रेशे जैसा संरचना से बना होता है। पर एक बात और ध्यान में रखना होगा कि जो लेंस होता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो ये लेंस होता है ये क्रिस्टलिन नामक प्रोटीन का बना होता है। इसका कार्य क्या होता है कि जैसे ही प्रकाश कार्निया पर पड़ती है, पुतली से होती हुई, ये जो है परितारिका से होती हुई जो जैसे ही अब लेंस तक पहुंचती हैं तो ये किरण को क्या करता है कि अभिसारित करता है, यानी कि फैला देता है, चारों तरफ फैला करके और सीधे यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको रेटिना, ये रेटिना पर लेकर के जाता है। ये रेटिना है, दिखाई दे रहा है आपको कि ये रेटिना भाग है जो थोड़ा कलर किया गया है कि ये रेटिना भाग है, ये पूरा अभिसारित कर देता है। और यह जो लेंस जो होता है ये वस्तु को उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। जो, जो प्रकाश का जो प्रतिबिंब होता है, यानी कि जो वस्तु को देखते हैं हम लोग, तो ये उल्टा दिखाता है और उल्टा दिखा करके इस पर अभिसारित करता है। और जो रेटिना होता है इसको फिर रिफ्लेक्स करके दोबारा ऐसे दे करके और इसको सीधा करता है, यानी कि वास्तविक प्रतिबिंब बना करके और फिर इसको लेंस को देता है। और नेत्रोद क्या करता है कि सीधे सीधे वस्तु को दिखाने का कोशिश करता है, यानी कि दिखा देता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये लेंस पाया जा रहा है, यहाँ पे ये लेंस पाया जा रहा है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ऐसी की संरचनाएं बन रही हैं, इस तरह से संरचनाएं बनी हुई हैं। तो ये जो लेंस होता है, ये जो लेंस होता है, यहाँ थोड़ा सा हम ऐसे बनाने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए ये लेंस है, तो ये यहाँ पर परितारिका है और ये कार्निया है, ये पुतली है, ये पुतली है। तो यहाँ से जैसे ही प्रकाश ऐसे आता है, ये क्या करता है कि सीधे इसको यहाँ पे ला करके और टकरा देता है। ये प्रकाश को पूरे जो है रेटिना पर क्या करता है, ये फैला देता है। ये ऐसे प्रकाश आता है और पूरे रेटिना पर इसको फैला देता है, चारों तरफ फैला देता है। और फैलाने के बाद वस्तु का जिस तरह से, जैसे मान लीजिए वस्तु ऐसे है तो इसका उल्टा प्रतिबिंब, इसका उल्टा प्रतिबिंब जो है सीधा बना देगा। ये जाए लेकर के यहाँ पे जाएगा और ले जा करके और इसका प्रतिबिंब दिखा करके फिर टकरा करके फिर वापस यहाँ से ये चलाएगा। देखिए ये ऐसे ये चलाएगा।
और बिल्कुल ये सीधा दिखाएगा, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि बिल्कुल ये सीधा दिखाई देगा। तो इस तरह से प्रकाश आएगा और लेंस क्या करता है कि रेटिना पर अभिसारित करते पूरा फैला देता है और फैला करके इसका वास्तविक जो है प्रतिबिंब बनाता है और प्रतिबिंब बना करके दिखाता है तो मनुष्य को स्पष्ट दिखाई देता है। तो इस तरह से मनुष्य को स्पष्ट दिखाई देता है। एक बार और ध्यान देना होगा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो लेंस होता है वो आई के साथ साथ ये जो क्रिस्टलीय जो प्रोटीन से बना होता है, ये इसकी आकार जो है चपटा होने लगती है, जिसके कारण छोटा और चपटा होने लगती है, जिसके कारण जो है ये स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है। तो जैसे जैसे हम लोग वृद्धावस्था की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे लेंस हमारा कम काम करने लगता है, इसलिए स्पष्ट दिखाई नहीं देता है। चलिए, ये आँख का छठवां भाग होता है। तो ये छठवां अंग हो, आ, आ, अंग होता है कौन सा? तो पक्ष्माभी पेशियाँ, इसको सिलियरी मसल्स कहते हैं। क्यों सिलियरी मसल्स कहते हैं कि ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, सिलिएटेड होता है, इसलिए हम इसको सिलिएटेड सिलियरी मसल्स कहते हैं। चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में। पक्ष्माभी पेशियों के शिथिल होने या सिकुड़ने से अभिनेत्र लेंस यानी कि आंख की लेंस कार्य कर रही आंख आंख की लेंस, अभिनेत्र क्यों कहते हैं? क्योंकि ये कार्य कर रही लेंस की वक्रता को नियंत्रित होती हैं। लेंस की वक्रता में परिवर्तन होने पर इसकी फोकस दूरी भी परिवर्तित हो जाती है। वक्रता में परिवर्तन, वक्रता का मतलब कि ये आ, कम बेस हो रहा है, कम या बड़ा हो रहा है, छोटा या बड़ा हो रहा है लेंस, उसकी फोकस कह रहा है कि पर फोकस दूरी भी परिवर्तित हो जाती है ताकि वस्तु का स्पष्ट प्रतिबिंब रेटिना पर बन सके और वस्तु स्पष्ट दिखाई दे सके। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये है पक्ष्माभी पेशियाँ। यहाँ पे ये पक्ष्माभी पेशियाँ है, दोनों यहाँ पे लगा हुआ है। ये आगे से दिखाई दे रहा है आपको, ये पक्ष्माभी पेशियाँ है, यहाँ पे यहाँ पे उपस्थित है। तो पक्ष्माभी पेशियाँ जो होता है ये फैलता और सिकुड़ता रहता है, जिससे जो लेंस होती है उसकी वक्रता को नियंत्रित करता रहता है। और लेंस की वक्रता में परिवर्तन होने पर फोकस दूरी क्या होती है कि परिवर्तित हो जाती है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो पक्ष्माभी पेशियाँ वो लेंस की सहायता करता है ताकि वस्तु का स्पष्ट प्रतिबिंब रेटिना पर बन सके और वस्तु स्पष्ट दिखाई दे। तो पक्ष्माभी के कार्य यही होता है कि इसके फैलने सिकुड़ने से जो है इसकी जो वक्रता है, जो लेंस की वक्रता, जो फोकस वक्रता होती है, उसको स्थिरता बनाए रखता है, एक समान बनाए रखता है, जिससे कि रेटिना पर स्पष्ट रूप से फोकस पड़ सके और परिवर्तित होकर के वस्तु का प्रतिबिंब स्पष्ट दिखाई दे, जिससे वस्तु भी स्पष्ट दिखाई देता है। तो ये पक्ष्माभी का है, पक्ष्माभी पक्ष्माभी पेशियाँ है। अब सातवां है जलीय द्रव्य, एक्यूअस ह्यूमर।
आँख लेंस यानी कि लेंस व कार्निया के बीच एक पारदर्शक पतला द्रव भरा होता है, जिसे जलीय द्रव कहते हैं। यह उचित दबाव बनाकर आँख की गोल आकृति बनाए रखने में मदद करता है तथा साथ ही कार्निया व अन्य भागों को पोषण भी देता है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं नेत्रोद्र या फिर कह सकते हैं इसको जलीय द्रव। ये लेंस और कार्निया के बीच में जो है ये पदार्थ पाया जाता है, ये जलीय पदार्थ होता है, ये द्रव्य होता है। कुछ विशेष प्रकार का इसमें जो है पोषण, आँख के पोषण युक्त पदार्थ पाए जाते हैं। ये पतला पारदर्शक द्रव होता है। पारदर्शक क्यों होता है? क्योंकि पारदर्शक होता है तभी तो प्रकाश अंदर की तरफ प्रवेश करता है। अगर अपारदर्शक होता है तो प्रकाश अंदर की तरफ जाता ही नहीं और हम आँख से देख नहीं पाते, इसलिए ये पारदर्शक भी होता है। ये उचित दबाव बनाकर आँख की गोल आकृति बनाए रखने में मदद करता है। ये इसी के जलीय द्रव्य के कारण ये गोल होता है और भरा होता है, पूरा फूला हुआ होता है, जिसके कारण दबाव पड़ने पर ये जो है अपनी आकृति में बनाए रखने में मदद करता है। तथा साथ ही कार्निया, साथ ही देखिए ये कार्निया, साथ ही जो कार्निया जो होती हैं अन्य भागों को पोषण भी प्रदान करता है। पोषण का मतलब इसको न्यूट्रिएंट्स देता है, इन सबको न्यूट्रिएंट्स देता है और ये भरपूर मात्रा में यहाँ पर पड़ा रहता है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये है नेत्रोद यानी कि जलीय द्रव, यहाँ पर जलीय द्रव भरा होता है। तो ये विभिन्न अंगों को पोषण भी देता है, जीवित भी रखता है। पोषण का मतलब भोजन देता है और इसको यहाँ पे जीवित रखता है सभी भागों को। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि आठवां जो होता है, आठवां अंग जो आँख का जो आंतरिक भाग में जो आठवां भाग होता है वो होता है रक्त पटल यानी कि कोराइड। आँख के श्वेत पटल के नीचे एक झिल्ली की भांति संरचना होती है जो रेटिना को ऑक्सीजन एवं पोषण प्रदान करती है। साथ ही आँख में आने वाले प्रकाश का अवशोषण करके भीतरी दीवारों से प्रकाश के परावर्तन को अवरुद्ध करती हैं। तो ये है रक्त पटल जो श्वेत पटल के ठीक नीचे पाया जाता है, जो ये रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा है, रेड कलर वाला जो भाग दिखाई दे रहा है। रेड कलर क्यों है? क्योंकि ये वेंस है, ये न, नस है जिसमें ब्लड पाया जाता है, रुधिर पाया जाता है, ये जीवित कोशिका होती है। ये रक्त पटल जो है श्वेत पटल के नीचे होता है, इसमें पोषण पदार्थ भरा होता है। ये रेटिना को ऑक्सीजन भी, ये रेटिना जो होती है इसको ऑक्सीजन पोषण एवं प्रदान करता है। साथ ही साथ आंख में आने वाले प्रकाश को अवशोषण करता है, ले लेता है और लेकर के भीतरी दीवारों में, यानी कि भीतर जो दीवार ये पाई जा रही है, भीतरी जो दीवार पाई जा रही है, ये भीतरी दीवारों से प्रकाश को परावर्तन को अवरुद्ध करती हैं, यानी कि फैलने से ज़्यादा ज़्यादा फैलने से या बिखरने से रोकती हैं इसको, और जिस तरह से प्रकाश पड़ता है उसी तरह से ठीक उसको रिफ्लेक्स करके आगे की तरफ बढ़ा देती है, लेंस की तरफ सीधा प्रतिबिंब में बना करके दे देती है, जिससे वस्तु सीधा दिखाई देता है। तो इस तरह से रक्त पटल ऑक्सीजन भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन सभी संरचनाओं को ऑक्सीजन भी देता है, क्योंकि इसमें रुधिर पाया जाता है और रुधिर का कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना। तो इस तरह से इसमें रुधिर पाया जाता है, इसलिए हम इसको रक्त पटल कहते हैं, इसको रक्त पटल कहते हैं हम। और ये आपके इसका कार्य, मुख्य कार्य क्या है, तो ये पोषण प्रदान करता है। और जो प्रकाश जो आता है लेंस से, जो रेटिना पर प्रकाश पड़ता है, ये इसके दीवारों पे जो है बिखर ना जाए प्रकाश, इसलिए ये रक्त पटल क्या करता है, ज्यों के त्यों जो है ये बिना परिवर्तित हुए, यानी कि परिवर्तित को क्या करता है, अवरुद्ध करने का, रोकने का कार्य करता है, अवरुद्ध करता है, जिससे ज्यों का त्यों प्रकाश आता है और उसका प्रतिबिंब ज्यों का त्यों बनते हुए स्पष्ट वस्तु को दिखा देता है। तो आँख का अब है नौवा भाग, नौवा अंग है, नौ, नौ नंबर का ये दृष्टिपटल होता है, जिसको इंग्लिश में हम रेटिना भी कहते हैं, इसको हिंदी में भी रेटिना हम कह सकते हैं, रेटिना को रेटिना भी कह सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। कर रक्त पटल के नीचे एक पारदर्शक झिल्ली होती है जिसे दृष्टिपटल कहते हैं। तो ये है रक्त पटल, और रक्त पटल के ठीक नीचे जो यहाँ पर पाया जा रहा है दृष्टिपटल या फिर रेटिना इसको कहते हैं हम, दृष्टिपटल कहिए या फिर इसको रेटिना कहिए। यह जो दृष्टिपटल या जो रेटिना होता है यह पारदर्शक जो है झिल्लियों से बना होता है। एक प्रकार का ये पारदर्शक झिल्ली है, पारदर्शक झिल्ली है तभी तो प्रकाश इसके अंदर प्रवेश करके और फिर बाहर निकल जाती है। तो इस तरह से ये पारदर्शक झिल्ली से बना होता है और इस भाग को हम क्या कहते हैं, दृष्टिपटल यानी कि रेटिना कहते हैं। इस भाग को हम क्या बोलते हैं, रेटिना बोलते हैं। वस्तु से आने वाली प्रकाश किरणें कार्निया एवं लेंस से अपरिवर्तित होकर रेटिना पर फोकसित हो जा होती आई रेटिना में अनेक प्रकाश मिलते ही सक्रिय हो जाती हैं एवं विद्युत सिग्नल उत्पन्न करती हैं। रेटिना से उत्पन्न प्रतिबिंब के विद्युत सिग्नल प्रकाश नाड़ी द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचाते हैं। मस्तिष्क इस उल्टे प्रतिबिंब का उचित संयोजन करके उसे सीधा दिखाता है। तो इस तरह से समझेंगे कि लेंस के ये जो यहाँ पे पाया जा रहा है या फिर रक्त पटल के नीचे जो ये भाग पाया जा रहा है ये रेटिना है, और ये इधर से आया प्रकाश को रेटिना पर जैसे ही पड़ता है ये जो है विद्युत सिग्नल एक उत्पन्न करता है, जिससे रेटिना उत्पन्न प्रतिबिंब को विद्युत सिग्नल प्रकाश के नाड़ी द्वारा इसको जो है सीधे रिफ्लेक्स करके और भेज देती है, और नाड़ी द्वारा यहाँ से ये कहाँ मस्तिष्क तक पहुँच जाते हैं, यानी कि नाड़ी द्वारा ये मस्तिष्क तक, यहाँ से देखिए ये नाड़ी है, ये नाड़ी के द्वारा जो है मस्तिष्क तक पहुँचा दिया जाता है और उचित संयोजन करके इसे सीधा दिखाया जाता है। तो हमारा मस्तिष्क उल्टा तो दिखाता है, लेकिन मस्तिष्क हमारा क्या क्या करता है तो सीधा दिखाता है, प्रतिबिंब को सीधा दिखा देता है। तो इस तरह से ये रेटिना का कार्य होता है और रेटिना रक्त पटल के ठीक नीचे भाग पर पाया जाता है। यह प्रकाश को अवशोषित करके प्रतिबिंब को उल्टा रखता है, लेकिन ये यहाँ पे ये जो नाड़ी जो दिखाई दे रहा है, ये नाड़ी जो दिखाई दे रहा है, ये ये सीधे पहुँचता है मस्तिष्क में और मस्तिष्क इसको सीधे उल्टे प्रतिबिंब को सीधा दिखाने की कोशिश करता है और पूरा सीधा दिखा देता है, जिस तरह से मनुष्य को सीधा दिखाई देता है। तो आँख के आंतरिक भाग में जो दसवां अंग होता है वो होता है कचाप द्रव्य। ये होता है विट्रस ह्यूमस ह्यूमर। अब ये क्या होता है थोड़ा ध्यान देना होगा। आँख लेंस व रेटिना के बीच एक पारदर्शक द्रव भरा होता है जिसे कचाप द्रव कहते हैं। इसमें लगभग निन्यानवे परसेंट जल, कुछ लवण, विट्रिन नामक म्यूकोप्रोटीन, हाइलुरोनिक अम्ल होते हैं। यहाँ देखेंगे लेंस और रेटिना के बीच में जो पदार्थ पाया जाता है इसी को हम कहते हैं कचाभ द्रव्य, इसी को हम कचाभ द्रव्य कहते हैं। यहाँ पर ये कचाभ द्रव्य पाया जा रहा है और इस कचाभ द्रव्य, ये कचाभ द्रव्य जो पारदर्शक होता है, क्यों पारदर्शक होता है आप जानते हैं कि ये पारदर्शक होता होगा, क्यों होता होगा? क्योंकि प्रकाश जैसे ही आता है इसको भेदते हुए सीधे रेटिना पर पड़ जाता है। तो इसमें कचाभ जो द्रव्य होते हैं तो एक प्रकार का ये द्रव्य है और इस द्रव्य में जो है निम्न जो है, जैसे मान लीजिए कि पदार्थ पाया जाता है, जैसे मान लीजिए कि इसमें निन्यानवे परसेंट जल पाया जाता है, कुछ लवण पाए जाते हैं और इसमें एक ऐसा जो एक प्रोटीन होता है जिसको कहते हैं विट्रिन प्रोटीन, विट्रिन नामक प्रोटीन, म्यूको प्रोटीन पाया जाता है इसमें और एक प्रकार का अम्ल भी पाया जाता है, हाइलुरोनिक अम्ल भी पाया जाता है और यही पदार्थ परिवर्तित होकर के हमारे आंखों के आंसू के रूप में ये बाहर निकल आते हैं। तो आज का वीडियो हमारा कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में जाएं और जाकर के बताएं कि समझ में आया या नहीं आया, या पढ़ाने का तरीका कैसे है। यदि समझ में आ गया है तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।